बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। आज हम देखेंगे बच्चों क्लास इलेवेंथ हिंदी का टर्म वन का जो कोर्स है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर थ्री है जिसका नाम है Torch bechne wale, जिसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई। तो इस चैप्टर से संबंधित बच्चों जितने भी most important MCQ question answer निकलेंगे वो सभी के सभी हम आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे Telegram group, Instagram account, Twitter handle और फेसबुक पेज का लिंक बच्चों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप वहां से जाके हमें इन सोशल मीडिया के अकाउंट्स पे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको छोटी-छोटी अपडेट्स देता रहता हूँ। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। देखिए पहला प्रश्न है, लेखक ने Torch bechne wale के बारे में कौन सी दलील पेश नहीं की है? यानी कि लेखक जो है वो Torch bechne wale के बारे में कौन सी बात नहीं कहता है। ऑप्शन फर्स्ट, क्या तुमने बीवी को त्याग दिया? दूसरा, क्या उधार मिलना बंद हो गया? तीसरा, क्या साहूकारों ने ज़्यादा तंग करना शुरू कर दिया? या फिर चौथा, क्या चोरी के मामले में फंस गए? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, कि क्या आपने अपनी पत्नी को त्याग दिया। बल्कि ये प्रश्न इसका अपोजिट है कि क्या बीवी ने तुम्हें त्याग दिया, इस तरह से था ये, ठीक है। तो कौन सी दलील पेश नहीं करता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आपको अच्छे से समझाने के लिए जो क्वेश्चन के अंदर इंपॉर्टेंट शब्द होगा, ठीक है ना, उसको मैंने अंडरलाइन भी कर रखा है, जिससे आपको क्वेश्चन आसानी से समझ आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, हमारे सामने आसमान को छूता हुआ एक सवाल खड़ा था। वह सवाल क्या था? पहला, पैसा कैसे खर्च करें। दूसरा, पैसा कैसे पैदा करें। तीसरा, पैसा कैसे दान करें। चौथा, पैसा कैसे लूटें। तो इसका राइट आंसर है पैसा कैसे पैदा करें, यानी कि पैसा कैसे कमाएं। ये बहुत बड़ा सवाल उनके सामने उस टाइम खड़ा हुआ था जब ये दोनों बात कर रहे थे, ठीक है। कौन? Torch bechne wale। क्वेश्चन नंबर थर्ड, वह काम बंद कर दिया, अब तो आत्मा के भीतर टॉर्च जल उठा है। यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? लेखक के द्वारा, Torch bechne वाली कंपनी के मालिक के द्वारा, Torch bechne wale के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यह कथन Torch bechne wale के द्वारा कहा गया है, ठीक है। Question number four, question number four कहता है कि Torch bechne wale ने किस्मत आजमाने के बारे में क्या कहा है? पहला, दोनों एक साथ नहीं बल्कि अलग-अलग जाएंगे। दूसरा, साथ जाएंगे तो दोनों की किस्मतों का आपस में टकरा टकरा कर टूटने का डर रहेगा। तीसरा, साथ जाने से हम दोनों एक दूसरे के काम से जलेंगे और कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। ऑप्शन फोर्थ की पहला दूसरा कथन सही है। तो Torch bechne wale ने किस्मत आजमाने के बारे में पहला और दूसरा कथन सही है, ये दोनों ही बातें कही हैं। तो ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव, ये फिर खाली स्थान अब व्यर्थ मालूम होता है, वो क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे डैश में क्या आएगा हमें वो बताना है। सूरज छाप टॉर्च, संसार, आत्मा या फिर पैसा। तो इसका राइट आंसर होगा सूरज छाप टॉर्च अब व्यर्थ मालूम होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स, लेखक ने टॉर्च बेचने वाली कंपनी का नाम सूरज छाप ही क्यों रखा? ऑप्शन फर्स्ट, जिस प्रकार संसार को सूर्य प्रकाशित करता है उसी प्रकार लेखक पाठकों को कंपनी के प्रति आश्वस्त करना चाहता है कि हमारी टॉर्च भी व्यक्ति के जीवन को प्रकाशित करेगी। दूसरा, सूर्य का प्रकाश अंधेरा खत्म करता है, उसी तरह टॉर्च भी प्रकाश करने में काम आती है। तीसरा, लेखक ने अपनी कंपनी को सर्वश्रेष्ठ रखने के लिए टॉर्च को सूर्य से अधिक शक्तिशाली बताया है। और फोर्थ है, पहला और दूसरा सही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ, पहला और दूसरा, ये इसके राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, अगला देखिए question number seven. Question number seven कहता है टॉर्च बेचने वाला क्या दलील पेश नहीं करता है, यानी कि जो टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति है वो इनमें से ऐसा कौन सा कथन है जो वो नहीं कहता है। ऑप्शन फर्स्ट, आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली होती हैं और व्यक्ति को अपना ही हाथ अंधेरे में नहीं दिखता है। दूसरा, इन काली रातों में आदमी को रास्ता नहीं दिखता है, वह भटक जाता है, वह अपना मार्ग भी खो देता है। तीसरा, टॉर्च के बिना किसी भी व्यक्ति का जीवन उज्जवल हो ही नहीं सकता है। और फोर्थ, घर में अंधेरा होने से आदमी रात रात को वॉशरूम जाता है और पता चले कि बेड से उठते ही उसका पैर सांप पे पड़ता है, सांप उसे डस लेता है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो एक तरह से टॉर्च बेचने वाला जो व्यक्ति है वो लोगों को डरा रहा है अपनी अपनी टॉर्च बेचने के लिए। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए इसका जो बात नहीं कहता है टॉर्च बेचने वाला वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, कि टॉर्च के बिना किसी भी व्यक्ति का जीवन उज्जवल नहीं हो सकता है, ये टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति बात नहीं कहता है। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे। अगला देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट है कि भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति नहीं कहता है, क्या दलील पेश नहीं करता। ऑप्शन फर्स्ट, अब देखिए यहाँ पे क्या है, पहला और दूसरा जो है ये बेसिकली एक ही पॉइंट है, तो पहले दूसरे को हम एक पढ़ेंगे, तीसरे को दो पढ़ेंगे, चार को तीन पढ़ेंगे और पाँच को चार पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए पहला कथन क्या कहता है कि मैं आज मनुष्य को एक घने अंधेरे में देख रहा हूँ, उसके भीतर कुछ बुझ गया है। दूसरा, यह युग अंधकारमय है, मनुष्य इस अंधकार से घबरा उठा है, वह अपने पद से भ्रष्ट हो चुका है, वह अपने पद से भूल चुका है।
तीसरा, आज आत्मा में भी अंधकार है, मानव आत्मा बहुत ही अंधकार में घुट रही है, मनुष्य की आत्मा भय और पीड़ा से ग्रस्त है। चौथा, प्रत्येक व्यक्ति अब एक नए युग की ओर अग्रसर हो चुका है, उसे पता है कि यह युग, जो युग है वह अंधकार में है। तो भीतर की अंधेरे की टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति जो है वो ये वाली परिभाषा, ये वाले वाक्य नहीं कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति अब नए युग की ओर अग्रसर हो चुका है, उसे पता है कि यह युग अंधकारमय है। ये बात भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति नहीं कहता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर्थ, ये वाला, ठीक है ना, जिसको मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, ये वाला इसका रॉन्ग आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है, यह वाक्य किसने कहा है? भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाले व्यक्ति ने, सूरज छाप टॉर्च बेचने वाले व्यक्ति ने, लेखक ने, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाले व्यक्ति ने यह वाक्य कहा है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन नंबर टेन। अब ये जो है वो आपके शब्दार्थ से संबंधित प्रश्न है। अब हमें यहाँ पे ये बताना है कि किस शब्द का अर्थ यहाँ पर गलत है। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट गुरु गंभीर वाणी यानी कि विचारों से पुष्ट वाणी, राइट है। सेकंड सर्वग्राही यानी कि सबको ग्रहण करने वाला, सबको समाहित करने वाला, ये भी राइट है। थर्ड है स्तब्ध यानी कि हैरान सनातन, यानी देखिए यहाँ पे दो शब्द हैं एक साथ, स्तब्ध यानी कि हैरान होना, ठीक है। दूसरा शब्द है सनातन यानी कि सदैव रहने वाला, तो ये भी सही है। तो यहाँ पे किसी भी शब्द का अर्थ यहाँ पर गलत नहीं है, तो ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का कौन सा आंसर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर्थ। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है इलेवन, सूरज छाप टॉर्च बेचने वाले के बारे में कौन सा कथन सही है? यानी कि जो व्यक्ति सूरज छाप टॉर्च बेचता था और एक है भीतर के अंधेरे के टॉर्च बेचने वाले, यही दो मैन है, ठीक है, इस कहानी में। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है सूरज छाप टॉर्च बेचने वाले के बारे में कौन सा कथन सही है। ऑप्शन फर्स्ट, वह परिश्रम करता है, वह चौराहे पर चिल्ला चिल्ला के लोगों को इकट्ठा करता है, अपनी बातों से उन्हें आकर्षित करता है। वह अंधेरे और प्रकाश यानी कि अपनी टॉर्च और भीतर के अंधेरे के बारे में सीधी सीधी बात करता है। तीसरा, पहला दूसरा सही है। चौथा, वह लोगों को धर्म के नाम पर लूटता है। ठीक है, तो इस बारे में जो ऑप्शन थर्ड है, पहला दूसरा कथन इसके राइट आंसर हो जाएंगे, क्योंकि धर्म के नाम पर तो भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति बात करता है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर बारह इसी से संबंधित है, भीतर के अंधेरे की Torch bechne wale के बारे में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन फर्स्ट, यह धर्म का सहारा लेता है, वह लोगों में डर फैलाता है और धर्म के नाम पर लोगों को डराता भी है। दूसरा, बातों को रहस्यमय तरीके से पेश करता है। तीसरा, लोग इसे संत कहते हैं और इसकी कमाई भी बहुत अधिक होती है। और उपरोक्त सभी। तो इस बारे में भीतर के अंधेरे की Torch bechne wala जो व्यक्ति है इसके बारे में उपरोक्त सभी कथन, ऑप्शन जो है फोर्थ, ये इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है बच्चों, आई होप आप समझ गए होंगे। अगला देखिए सबसे आखिरी प्रश्न है और इम्पोर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भव्य पुरुष ने कहा जहाँ अंधकार है वहीं पर प्रकाश भी है, इसका क्या अर्थ है? तो देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, अंधकार और प्रकाश दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, जहाँ अंधकार रहेगा वहाँ प्रकाश भी विद्यमान रहेगा, क्योंकि प्रकाश का महत्व भी तभी है जब अंधकार होगा। तो ये पहला ऑप्शन राइट है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड, भव्य पुरुष मनुष्य के भीतर विद्यमान अंधकार की बात करता है कि मन के भीतर अंधकार मनुष्य को गलत रास्ता दिखाता है, इससे मनुष्य, मनुष्य की सोचने समझने की शक्ति भी वह खो देता है। तीसरा, यह अंधकार दुख तथा निराशा से उपजता है, इसे ज्ञान रूपी प्रकाश से दूर किया जा सकता है। और उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। भव्य पुरुष ने कहा कि जहां अंधकार है वहीं प्रकाश है, इसके बारे में ये तीनों कथन सही हैं। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों हमारी आज की ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। आशा करता हूँ आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इस चैप्टर से संबंधित जितने भी most important MCQ question answers बनते थे वो मैंने आपको बता दिए। और ये वही प्रश्न है जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इस चैप्टर से बहुत कम प्रश्न मैंने उठाए हैं, क्योंकि चार से पाँच पेज का तो आपका चैप्टर है। ठीक है, तो आशा करता हूँ बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। हम मिलेंगे अगली वीडियो में अगले चैप्टर के MCQ question answer की वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।